फ्रेंड्स, मेरा नाम Markandey Tripathi है। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग ये सीखते हैं कि डिस्क कोटा क्या होता है और इसका यूज क्यों करते हैं हम और ये कैसे काम करता है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो जो हमारा चैप्टर है मैनेजिंग डिस्क कोटा, ये क्या होता है? Disk quota help in controlling the disk space usage, यानी कि आपके कंप्यूटर में जो भी ड्राइव होते हैं, A drive, B, C, D, जो भी ड्राइव आपके माई कंप्यूटर में होते हैं, उस पर अगर आप चाहते हैं डिस्क कोटा लगाना, यानी कि कंट्रोल लगाना कि दस जीबी से ज़्यादा कोई डेटा उसमें कॉपी ना कर पाए, दस जीबी से ऊपर अगर वो कॉपी करता है तो वो उसमें पेस्ट ना कर पाए, यानी कि कोई फाइल दस जीबी का है, अगर वो चाहता है डी ड्राइव में आपने लिमिट दिया है कि नौ जीबी से ऊपर आप फाइल उसमें कॉपी नहीं कर सकते हैं, तब वो क्या करेगा, दस जीबी का फाइल उसमें कॉपी करने जाएगा। बट जब आप उसमें परमिशन लगाए होते हैं डिस्क कोटा का, तो वो क्या कर सकता है, उसमें कॉपी नहीं कर पाता है। इसमें क्या होगा, it is available only Windows XP, Vista seven, eight, eight point one, ten, ये सारे जो विंडोज़ के अपग्रेडेड वर्जन हैं इसमें ये फंक्शन अवेलेबल होता है। Professional having N T F S volume होता है, उसमें ये डिस्क कोटा अवेलेबल होता है। तो डिस्क कोटा का यूज कैसे करते हैं, तो इसके लिए हमें माई कंप्यूटर पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे मैं माई कंप्यूटर पे आ गया। मैं चाहता हूँ कि इस ड्राइव में कोई दस जीबी से ज़्यादा डेटा को कॉपी न कर पाए, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे इस पे राइट क्लिक करना होगा। सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है प्रॉपर्टीज का, उस पे जाना होगा। वहाँ जाने के बाद एक आपको ऑप्शन दिख रहा है कोटा का, यहाँ पे देखिए ये जो आपको कोटा का ऑप्शन है उस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन होगा शो कोटा सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इनेबल करना होगा। इनेबल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दे रहा है, पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे हो रहा है do not limit disk use, मतलब इसमें कोई लिमिट आप नहीं लगाएंगे तो ऊपर वाले पे टिक करिए। और एक नीचे एक ऑप्शन दे रहा है आपको लिमिट डिस्क स्पेस टू, यानी कि अगर आप चाहते हैं इस ड्राइव पे लिमिट लगाना तो आप यहाँ पे टिक करिए। उसके बाद से अगर आप चाहते हैं कि दस जीबी इसमें लिमिट हो, यहाँ पे आप जीबी कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि नौ जीबी से ऊपर अगर वो कॉपी करने लगे तो उसको सेट वार्निंग लेबल, यहाँ पे देखिए सेट वार्निंग लेबल, ये अगर हम चाहते हैं नौ जीबी तक का फाइल अगर वो कॉपी करता है उसके बाद कोई इनको वार्निंग ना मिले, नौ जीबी से ज्यों ऊपर जाए त्यों इनको वार्निंग मिलना शुरू हो जाए। तो यहाँ पे क्या होगा, आपको यहाँ पे दस जीबी मैंने दे दिया और सेट वार्निंग इनको नौ जीबी से ऊपर जब ये फाइल कॉपी पेस्ट करेंगे तब इनको ये वार्निंग मिलना शुरू हो जाएगा कि आप लिमिट को क्रॉस कर रहे हैं और यहाँ से आपको अप्लाई और ओके कर देना है, आपके ड्राइव पे कोटा लग जाएगा। तो मैं अभी लगाना नहीं चाहता हूँ, आप यहाँ से सिंपली तरीके से लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.